नमस्कार बच्चों, हम लोग KUMARSAMBHAVAM का पंचम सर्ग पढ़ रहे हैं और उस क्रम में आगे बढ़ते हुए हम अगले पद्य को देखेंगे कि आपको कथा वस्तु पता है कि पार्वती जो है वो शिव को वर रूप में प्राप्त करना चाहती है। कामदेव को शिव ने जो है वो भस्म कर दिया है और कामदेव को भस्म करने के पश्चात पार्वती ने निर्णय किया है कि रूप और सौंदर्य से उनको उनके स्नेह को नहीं पाया जा सकता, इसलिए मुझे तप करके और शिव को प्रसन्न करने का प्रयास करना चाहिए। तो इसके लिए वो अपनी माता से प्रार्थना करती हैं, वो माता समझाती हैं, लेकिन वो दृढ़ निश्चय है उनका और उन्होंने शिव के पाने के लिए तपस्या करनी ही है। वो पिता से आज्ञा लेती हैं और पिता से आज्ञा ले करके और फिर जो है एक मोरों से युक्त शिखर पर तपस्या करने के लिए चली जाती हैं, जो बाद में जाकर के गोरी शिखर के नाम से प्रसिद्ध होता है। और वहाँ जाकर के और तपस्वियों के अनुकूल वेशभूषा आदि जो है वो धारण करती हैं। उसी संदर्भ में आगे बात करते हुए महाकवि कालिदास कह रहे हैं, देखिए, विसृष्ट रागाधरात निवर्तितः स्तनांग रागाच्च कंदुकात कुशांकुरदान परीक्षता अंगुली कृतो अक्षसूत्र प्रणयिकतया करः। तो विसृष्ट रागाधरात निवर्तितः, तो विसृष्ट छोड़ दिया है राग लालिमा को, अधरात अधर अधरों से यानी कि ओष्ठ से, निवर्तितः और निवृत्त हो गई हैं, स्तनांग रागात च कंदुकात। तो यहाँ कह रहे हैं कि स्तनांग रागात अरुणितात, जो यहाँ वक्षस्थल पर जो लाल चंदन लगा हुआ है उससे लाल किए गए कंदुकात गेंद से निवर्तितः हटाए गए, और कुशांकुर दान परीक्षिता अंगुली ही, और कुश को लेने से, कुशाएं जो है वो जब तपस्या करते हैं तो नियम आदि में जो सम, जो आराधना आदि है उसमें कुशों की ज़रूरत पड़ती है। तो कुश जो है वो ऊपर से तीखे होते हैं और जब उनको तोड़ा जाता है तो वो उंगलियों में उनकी लग जाती है और उससे जो है खून निकल जाता है, इसलिए उंगलियां घायल हो जाती है। उसी तरफ संकेत करते हुए कह रहे हैं कुशांकुर दान परीक्षता अंगुली ही, तो कुश को जो है ग्रहण करने से परीक्षत घायल हुई अंगुली उंगलियों वाला तयाह उस पार्वती के द्वारा करह वो जो हाथ है उसका अक्ष सूत्र प्रणयीकृतः, तो अक्ष सूत्र से प्रेम करने वाला बना दिया गया। यानी कि जो हाथ अधरों को रंगने का काम करता था, जो हाथ गेंद खेलने का काम करता था, उस हाथ को पार्वती ने कुशों को तोड़ने में और अक्षसूत्र की जो माला है उसको फेरने में लगा दिया। तो ये जो है परिवर्तन उन्होंने किया। वो राजकुमारी है, वो बहुत वैभव विलास में रही हैं और उनके बहुत जो है परिचारक, सेवक आदि हैं, उनको स्वयं काम नहीं करना पड़ता है। तो वो जो है, वो पहले जो है वो श्रृंगार आदि जो करता था हाथ और जो खेलने का काम करता था हाथ, उस हाथ को अब उन्होंने कुश को तोड़ने का काम, जो कि एक क्लिष्ट काम होता है कुशाओं को तोड़ना, इसलिए कुशाओं को जो आसानी जो जिसे कहें दक्षता के साथ ले आता है उसको ही कुशल कहा जाता है। कुशान लाती इति कुशलः, तो कुशों को ले आता है क्योंकि कुश को लाना कठिन काम है, उससे वो चुभने से उनमें रक्त आ जाता है उंगलियों में। तो इसी ओर संकेत करते हुए कवि जो है कह रहे हैं कि तया उस पार्वती के द्वारा विशिष्ट रागात अधरात छोड़ी हुई लालिमा वाले अधरोष्ठ से और स्तनांग राग अरुणितात कंदुकात निवर्तितः और वक्षस्थल के जो उबटन है, अंगराग मतलब उबटन है, उससे अरुणितात लाल किए गए कंदुकात गेंद से निवर्तितः हटाया गया, वहाँ से विरक्त किया गया। करह जो हाथ है वो अक्षसूत्र प्रणयीकृतः, अक्षसूत्र से यानी जो अक्षमाला है, जो माला है जो फेरते हैं नाम, जब ईश्वर का नाम लेते हैं तो या जो जो मंत्र का जाप करते हैं तब, तो वो जो अक्षसूत्र की माला है उसको प्रेम करने वाला हाथ को जो है वो बना दिया। यानी अब उनका हाथ जो है वो अक्षसूत्र की माला से प्रेम करता है। और वो हाथ जो पहले अधरों को रंगने का काम करता था, वो हाथ जो पहले गेंद खेलने का काम करता था, ऐसी गेंद जो उसके वक्षस्थल से जाकर बार बार जब वो टकराती थी तो वहाँ का जो अंगराग है, जो लाल चंदन है, उससे वो गेंद भी लाल हो जाती थी। तो ऐसी ऐसी गेंद से खेलने वाला जो हाथ है वो अब क्या कर रहा है, वो कुशों को ग्रहण करने से घायल हुई उंगलियों वाला है और जो अक्षसूत्र से प्रेम करने वाला हाथ उनका है। तो एक बार और देखें, तया उस पार्वती के द्वारा विशिष्ट रागात अधरात, अधरों के राग को लगाना, लालिमा को लगाना और छोड़ देने वाले जो है, और स्तनांग अरुणितात कंदुकात और वक्षस्थल के जो अंगराग है, वक्षस्थल का जो उबटन है, जो लाल रंग का है, उससे जो गेंद है उस गेंद से निवर्तितः निवृत्त हुए उस हाथ को तया उस पार्वती के द्वारा अक्षसूत्र से प्रेम करने वाला और कुशाओं को ग्रहण करने से घायल हुई उंगलियों वाला बना दिया गया है। तो यहाँ कर्मवाच्य में है, इसलिए आपको जब आप सुन रहे हैं तो आपको थोड़ा क्लिष्ट लग सकता है वाक्य संरचना, लेकिन अगर आप इसको सीधा करके बोलेंगे तो कवि ये कहना चाह रहे हैं कि पहले जो हाथ अधरों को रंगने का काम करता था, पहले जो हाथ जो है उसके उबटन से लाल हुई गेंद से खेलने का काम करता था, उस जो गेंद लाल हो गई, लाल क्यों हो गई है? क्योंकि उन्होंने अपने शरीर पर उपटन लगाया हुआ है, लाल रंग का चंदन लगाया हुआ है, और वो जो चंदन है, अंगराग है, उस चंदन से जो है वो गेंद लाल हो जाती है, और जब गेंद को पार्वती पकड़ती है तो उनका हाथ लाल हो जाता है, और अधरों को रंगने का काम करती हैं वो तो वो भी लाल है, उससे लाल हो जाता है। तो पहले उनका हाथ इस प्रकार से लाल रहता था, लेकिन अब जो उनका हाथ है वो जो है कुशों को तोड़ने के कारण घायल हो जाता है, तो उस रक्त से वो लाल होता है, या और वो हाथ जो है वो अक्षसूत्र जो है वो उससे प्रेम करने वाला यानी माला को फेरने वाला हाथ हो गया है। तो पार्वती ने जो है लाक्षारस को लगाना छोड़ दिया था और जो है वक्षस्थल के जो है चंदन से लाल बने हुए गेंद को खेलना छोड़ दिया है, और अब वो कुशों के अंकुरों को तोड़ने के कारण, उनको ग्रहण करने के कारण घायल हुई उंगलियों वाले और रुद्राक्ष माला से प्रेम करने वाला जो है उस हाथ को बना दिया है। यानी जो हाथ अधरों को रंगने का काम करता था, जो हाथ लाल हुई गेंद से खेलने का काम करता था, वो हाथ जो है पार्वती ने कुशों को ग्रहण करने से घायल हुई उंगलियों वाला बना दिया और अक्षसूत्र से प्रेम करने वाला बना दिया। यानी कि उन्होंने अपने हाथ को अब ये कार्य दिया है कि वो अक्षसूत्र की माला को फेरें और वो कुश तोड़ करके लाएं, इस प्रकार का हाथ उनका हो गया है। तो जो है कह रहे हैं कि क्योंकि वो राजकुमारी है, अपने पिता हिमालय के घर में जो है वो ऐश्वर्य और विलास के साथ रहती है, जो अपने वक्षस्थल पर चंदन लगाती हैं, जो अपने होठों पर रंग लगाती है और उससे हाथ लाल रहता है। लेकिन अब तपस्या के लिए पार्वती ने जब वहाँ रहना शुरू किया है तो उसी हाथ को वो कुशों को तोड़ने के लिए काम में लेती है, उसी हाथ को वो अक्षमाला को फेरने के लिए काम में लेती है। और आगे देखिए कि पुनर्गृहीतुं नियमस्थयाः तया द्वे अपि निक्षेप इव अर्पितं द्वयं लतासु तन्वीषु विलासचेष्टितं विलोलदृष्टं हरिणांगनासु च। और पुनः फिर से गृहीतुम ग्रहण करने के लिए नियमस्थया नियम का पालन करने वाली तया उस पार्वती के द्वारा द्वये अपि दोनों को ही द्वयम दोनों के पास निक्षेप इव धरोहर की तरह अर्पितम मानो समर्पित कर दिया। नियम को धारण करने वाले उस पार्वती के द्वारा उन दोनों को ही उन दोनों के पास धरोहर की तरह मानो समर्पित कर दिया। किन दोनों को किन दोनों के पास समर्पित कर दिया? देखिए नीचे, लतासु तन्वीषु विलास चेष्टितम। विलास चेष्टितम, अपनी जो विलासपूर्ण जो चेष्टाएं हैं उनको तन्वीषु लतासु, जो तन्वी लताएं हैं, जो कोमल लताएं हैं वन में, उनके पास उन्होंने धरोहर के रूप में रख दिया है। और हरिणांगनासु, और हरिणों की जो अंगनाएं हैं यानी जो हरिणियाँ हैं, उनके पास विलोल दृष्टम अपनी चंचल दृष्टि को धरोहर के रूप में रख दिया है। तो पार्वती ने अपनी दोनों चीज़ों को इन दोनों के पास धरोहर के रूप में रख दिया है। क्यों? क्योंकि वो अब व्रत रूपी नियम को धारण करने वाली है। तो इसलिए पार्वती का विशेषण दिया है नियमस्थया तया, नियम को धारण करने वाली उस पार्वती का। तो अभिप्राय पूर्वक जो है विशेषण का प्रयोग यहाँ पर किया गया है। तो देखिए कि नियमस्थया तया, नियम में रहने वाली, नियम को धारण करने वाली तया उस पार्वती के द्वारा द्वयम दोनों को ही, किन दोनों को? अपनी विलोल चंचल दृष्टि को और विलासपूर्ण चेष्टाओं को, द्वय अपि दोनों के, दोनों को दोनों के पास में जो है उन्होंने रख दिया है। तो जो है कह रहे हैं कि दोनों को ही दोनों के पास में रख दिया है। तो द्वये अपि अर्पितम इव तन्वीषु लतासु विलास चेष्टितम हरिणांगनासु च विलोल दृष्टम। तो दोनों को ही उन्होंने दोनों के पास में रख दिया है, दोनों वस्तुओं को, द्वयम दोनों वस्तुओं को, कौन सी वस्तुओं को? एक चंचल दृष्टि को और एक अपनी विलासपूर्ण चेष्टा को। विलासपूर्ण चेष्टाओं को कहाँ रख दिया है? कोमल लताओं में रख दिया है। चंचल दृष्टि को कहाँ रख दिया है? हरिणियों के पास में रख दिया है। तो इसका मतलब अब उनके पास वो चीज़ें नहीं हैं। किसके पास? पार्वती के पास। पार्वती ने अपनी इन दोनों चीज़ों को किसी के पास रख दिया है, इसका मतलब अब उनके पास वो नहीं है। तो इसका मतलब कवि क्या कहना चाह रहे हैं कि विलासपूर्ण चेष्टाएं और चंचल दृष्टि को पार्वती ने छोड़ दिया है और उनको कुछ समय के लिए कहीं पर रख दिया है, और क्योंकि अब उनको तपस्या करनी है, नियम में रहना है। इस बात को प्रकारांतर से इस जो है अपने काव्यमयी भाषा में अलंकार में जो है वो कह रहे हैं कि नियमस्थया तया, नियम में रहने वाली उस पार्वती के द्वारा द्वयम दोनों को ही द्वय अपि निक्षेप इव अर्पितम, दोनों के पास धरोहर के रूप में मानो रख दिया। विलास चेष्टितम तन्वीषु लतासु, अपनी विलासपूर्ण चेष्टाओं को कोमल लताओं में, और विलोल दृष्टम हरिणांगनासु च, और अपनी जो चंचल दृष्टि है उसको हरिणियों के अंदर जो है उन्होंने हरिणियों के पास में रख दिया है। तो यहाँ व्रत को धारण करने वाली जो पार्वती है उन्हें पुनर्ग्रहीतुम, लेकिन ध्यान रखें ये उन्होंने छोड़ा नहीं है हमेशा के लिए, उन्होंने कुछ समय के लिए रख दिया है। जब हम धरोहर के रूप में किसी चीज़ को रखते हैं तो उसको हम वापस लेने के लिए रखते हैं। तो यहाँ पर निक्षेप इव अर्पितम, धरोहर की तरह समर्पित कर दिया है, इसलिए पुनर्ग्रहीतुम, फिर से लेने के लिए, यानी कि उन्होंने जब तक वो तपस्या कर रही हैं तब तक ही चंचल दृष्टि को और विलासपूर्ण चेष्टाओं को छोड़ा है। तो फिर जो उनका प्रयोजन पूरा हो जाएगा उसके पश्चात वो जहाँ वो दोनों चीज़ें रखी है वहाँ से वो वापस ले लेंगी। तो कवि जो है वो सीधे तौर पर ये कहना चाह रहे हैं कि तपस्या करने के लिए पार्वती ने कुछ समय के लिए अपनी चंचल दृष्टि को और विलासपूर्ण चेष्टाओं को छोड़ दिया है। तो कवि जो है वो उत्प्रेक्षा में कह रहे हैं कि मानो उन्होंने धरोहर के रूप में रख दिया है। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो है वो कह रहे हैं कि मानो उन्होंने जो है चंचल दृष्टि को वहाँ रख दिया हरिणियों में और जो है विलासपूर्ण चेष्टाओं को कोमल लताओं के पास रख दिया है। तो इस तरीके से जो है वो बात कर रहे हैं कि उत्प्रेक्षा अलंकार है यहाँ पर, जहाँ यहाँ जो है मानो रख दिया है तो छोड़ दिया है उन्होंने, पार्वती ने छोड़ दिया है तपस्या के लिए इन दोनों चीज़ों को, लेकिन कवि जो है वो उत्प्रेक्षा कर रहे हैं कि मानो उन्होंने रख दिया है धरोहर के रूप में इन दोनों के पास और वो वापस ले लेंगी। यानी जब उनका प्रयोजन पूरा हो जाएगा, जब शिव प्रसन्न हो जाएंगे, जब शिव से विवाह हो जाएगा, तब फिर से उनको अपनी विलासपूर्ण चेष्टाएं और चंचल दृष्टि की आवश्यकता भी होगी और उसको वो हमेशा के लिए उन्होंने छोड़ा भी नहीं है। तो उनको जो है वो फिर से ले लेंगी, यानी कि फिर से इनको धारण करेंगे, लेकिन अभी उन्होंने तपस्या के लिए इन चीज़ों को छोड़ दिया है, इन दोनों विशेषताओं को उन्होंने छोड़ दिया है, यानी चंचल दृष्टि को छोड़ दिया है। अब उनकी दृष्टि जो है वो परिपक्व है, गंभीर है, तपस्या के लिए विलासपूर्ण चेष्टाओं को उन्होंने छोड़ दिया है, यानी कि अब उनका जो शरीर है वो मजबूती के साथ तपस्या के लिए तैयार है। तो इस बात को जो है महाकवि कालिदास कह रहे हैं। आगे देखिए, महाअर्ह शय्या परिवर्तन च्युते स्वकेश पुष्पैरपि या स्म दूयते अशेत सा बाहुलतोपधायनी निषेदुषी स्थंडिल एव केवलम। तो पार्वती ने क्या क्या परिवर्तन किए हैं उनमें से अब अगला जो परिवर्तन है वो ये है कि उन्होंने बहुमूल्य शैया पर शयन करना छोड़ दिया है और वो जो वहाँ पर पत्थर का जो स्थान है वहाँ वहीं पर वो शयन करती है। इस बात को कवि अपने तरीके से कह रहे हैं कि महाअर्ह शैया परिवर्तन च्युते, तो महाअर्ह, महा मतलब बहुत ज़्यादा, अर्ह मतलब मूल्य, तो बहुत ज़्यादा मूल्य वाले जो है शैया बिस्तर पर परिवर्तन करवट लेने से च्युते गिरे हुए स्वकेश पुष्पे अपने बालों के जो फूल हैं उनसे भी दूयते इसम जो दुखी हो जाती थी, यानी जिसको उससे भी परेशानी होती थी, जिस शैया पर वो बहुमूल्य शैया पर शयन करती थी और करवट बदलने से जो उनके पुष्प जो हैं वो अपने जो फूल जो उन्होंने अपने केशों में लगाए हुए हैं वो पुष्प भी जब बिस्तर पर गिर जाते थे और वो उनके नीचे आते थे तो उस उनसे उनको कष्ट होता था। तो ऐसी वो पार्वती जो जिसको फूल भी चुभते थे, ऐसी वो पार्वती अशेत शयन करती थी। बाहु लता अपनी भुजा रूपी लता को उपधायनी तकिया बनाने वाली, अपनी भुजा रूपी जो है लता को तकिया बनाने वाली सा वह पार्वती अशेत सोती थी और निषेध उसी बैठती थी, कहाँ पर? केवलम स्थंडिले, केवल जो है वो पत्थर के चबूतरे पर, पत्थर के स्थान पर ही वो बैठती थी। पत्थर पर सोती थी, पत्थर पर ही बैठती थी। जिस पार्वती को बिस्तर में बहुत बहुमूल्य बिस्तर पर शयन करते समय अपने बालों से, बालों में जो फूल लगे हुए हैं उनके गिरने से ही जिसको कष्ट होता था, वह अब जो है वो पत्थर पर शयन करती है। तो या जो पार्वती महाअर्ह शैया परिवर्तन च्युते, महाअर्ह बहुमूल्य शैया यानी बिस्तर पर परिवर्तन यानी कि करवट लेने से च्युते यानी कि गिरे हुए स्वकेश पुष्पे अपने बालों के जो फूल हैं उनके द्वारा भी, अपि मतलब भी, दूयते इसमें दुखी हो जाती थी, पीड़ित हो जाती थी, उसको कष्ट होता था। सा बाहुलतोपधायिनी वह भुजा रूपी लता को तकिया बनाने वाली केवलम केवल मात्र स्थंडिल एव चबूतरे पर ही यानी पत्थर की शिला पर ही अशेत सोती थी, निषेध उसी और बैठती थी। अब वो जो है पत्थर की शिला पर ही बैठना और सोने का काम करता करती थी। तो कवि कहना चाह रहे हैं कि अपने अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए दृढ़ निश्चय वाली पार्वती कितना कष्ट सहन कर रही है कि ये सब चीज़ें जो एक सामान्य व्यक्ति के लिए छोटी हो सकती है, लेकिन एक राजकुमारी के लिए चीज़ें बड़ी है कि वो पत्थर पर शयन करे या पत्थर पर बैठे या पत्थर जो है वो जिसके ज़मीन पर वो रहे, तो राजकुमारी की तरह रहने वाली वो पार्वती अब वो तपस्विनी की तरह यहाँ रह रही है, तो ये उनके लिए बड़ी बात है। इसी बात को कवि जो है कह रहे हैं कि महाअर्ह शैया परिवर्तन च्युते स्वकेश पुष्पेरपि या दूयते स्म, बहुमूल्य शैया पर करवट बदलने से अपने ही केश राशि में सजे हुए फूलों के गिर जाने से जिसको कष्ट होता था, बाहु लतोपधायनी सा भुजा रूपी लता को ही तकिया बनाने वाली, उनके पास कोई बिस्तर नहीं है, केवल अपनी बाह को ही वो तकिया बना करके सोती है। तो बाहु लतोपधायनी भुजा रूपी लता को ही तकिया बनाने वाली सा वह पार्वती स्थंडिल एव केवलम अशेत निषेदुषी, केवल पत्थर पर ही वो शयन करती थी और बैठती थी। तो ये पार्वती की दृढ़ निश्चय, पार्वती का कठोर तप, पार्वती के परिप्रेक्ष्य में और ज़्यादा कठोर तप, उसको बताने के लिए पार्वती के आचार विचार को, तपस्विनी के रूप में उनके आचरण को, उनके त्याग को, उनके संयम को, धैर्य को, अटल निश्चय को बताते हुए कवि जो है कह रहे हैं कि जो पार्वती अपने फूलों से भी उन जिनको कष्ट होता था, वो पार्वती अब पत्थर की चट्टान पर ही बैठती है शिला पर ही शयन करती है। तो इस तरीके से वो पार्वती जो है वो तपस्या कर रही है शिव को पाने के लिए। इसी बात की ओर, इस बात की गंभीरता और महानता की ओर संकेत करते हुए कालिदास इस पद्य में हमको ये कह रहे हैं कि जो पार्वती बहुमूल्य बिस्तर पर शयन करती थी और जो जिसको फूलों से भी कष्ट होता था, पीड़ा होती थी, ऐसी वो पार्वती इस समय अपनी भुजाओं का तकिया बना लेने वाली जो पार्वती है वो पत्थर पर शयन करती है और पत्थर पर ही बैठती है। तो ये पार्वती के तप की महानता को, तप की कठोरता को, तप की जो है वो असीमता को बताते हुए महाकवि कालिदास यहाँ पर इस बात को हमसे कह रहे हैं। आज के लिए इतना ही। अगला जो होगा हमारा व्याख्यान, उसमें हम पद्य को पढ़ेंगे। बच्चों, कुछ बच्चे जब मुझसे मिले थे कॉलेज में तो वो ये कह रहे थे कि हम जब यूट्यूब पे पढ़ते हैं तो मैम उतना मज़ा नहीं आता जितना कि फेस टू फेस पढ़ते हैं। तो मेरा आपको ये परामर्श है कि जब आप यूट्यूब का वीडियो खोलें तो उस समय आप अपनी किताब को भी खोलें। यदि आप किताब को खोल करके इस यूट्यूब के वीडियो को केवल सुनेंगे और किताब में जो आपके पास पद्य हैं उनको आप देखते हुए पढ़ेंगे तो आपको ये जल्दी समझ में आएगा, क्योंकि वहाँ आपकी पुस्तक में जो है वो अन्वय है और अन्वय के साथ जब आप तोड़ करके पदों को देखेंगे तो आपको प्रत्येक पद का अर्थ समझ में आएगा और जब समझ में आ जाएगा तब आपको बहुत अच्छा लगने लगेगा। तो आप धीरे धीरे अभ्यास करिए कि जब यूट्यूब आप चैनल खोलें तो उस समय जो है आप अपनी किताब को भी खोलें और किताब से पढ़ने का प्रयास करें और आप ये कल्पना करें कि जो है आपको सामने बैठ कर के पढ़ाया जा रहा है। तो पढ़ने की जो इच्छा है, जो चाह है, वो ललक है, वो ये है कि किसी भी कीमत पे किसी भी परिस्थिति में हमारी रुकनी नहीं चाहिए। तो हम एकलव्य को याद करें कि जो एकलव्य जो है वो वन में अपनी केवल अटूट निष्ठा के कारण जो है वो सर्वश्रेष्ठ धनुर्धर बने थे। हम लोग भी एकलव्य की तरह अध्ययन कर रहे हैं इस वर्ष कोरोना के कारण। तो आप जो है ये यूट्यूब को जब आप पढ़ें तो आप ये इमेजिन करें कि आप क्लास में बैठे हैं, आप अपने पुस्तक को खुलें, खोलें, आप मेरी आवाज़ को सुनें और जो पदों पदों का अर्थ और व्याकरण जो बता बता रही हूँ मैं, जो अलंकार, छंद आदि बता रही हूँ, उनको आप समझें। जहाँ पर समझ नहीं आए तो पूछने में कोई संकोच ना करें और आप जो है निसंकोच होकर के, खुल करके मुझसे अपने मन की बात कहें। तो मैं हर समय आपकी मदद के लिए तैयार हूँ। तो आप लोग आप लोग जो है कोशिश करेंगे इसी उम्मीद के साथ आज का जो हम ई लेक्चर है, व्याख्यान है, उसको यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।